दोस्तो इस दुनिया में कई ऐसे शातिर चोर होते हैं जो इतनी चतुराई से चोरी करते हैं कि किसी को भनक भी नहीं लगती वहीं कुछ ऐसे मूर्ख और नोसिखिये चोर भी होते हैं जो चोरी करने के दोरान ऐसी बेतुगी हरकतें कर देते हैं जिन्हें देख हमारी हसी रुकने का नामी नी ले पाती Unknown Facts TV के इस एपिसोड में हम आपको कुछ ऐसे ही stupid thief से मिल वाने वाले हैं जिनका चोरी करने का अंदास देखकर आप हसी के टाके जरूर लगाएंगे सबसे पहले इस चोर से मिलिए जो पुलिस स्टेशन के बाहर से पुलिस आफिसर की साइकल चुराने आता है इस महाशे को ऐसा लगा कि गेट के पास कोई पुलिस वाला नहीं है तो ये जल्दी से चोरी करके बहां से रफू चकर हो जाएगा लेकिन इसे कौन समझाए कि लगबख सभी पुलिस स्टेशन में सीसी टीवी कैमरा होते है और इसके हाँ पहुँचने और चोरी करने के कुछ सेकंस में ही बिल्डिंग से बाहर पुलिस ओफिसर्स पहुच गए और उन्होंने इसे घर्दबोचा अब इसे इसकी बहादुरी कहें या मूर्क था इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा दोस्तो कुछ लोग चोरी करने पहुँच तो जाते हैं लेकिन बिचारे इतने घबरा जाते हैं कि चोरी के जगए कांड कर देते हैं अब इसे ही देख लीजे जो इस स्टोर के अंदर मिटी से बनी इंटीक मूर्ती लेने के लिए आया था लेकिन डर के मारे हडवड़हाट में इसने स्टेच्यू को ऐसे उठाया कि मूर्ती ही तूट गई और बिचारे को आधा स्टेच्यू लेकर भागना पड़ा अरे भाई इस आधा स्टेच्यू के तो तुम्हें 10 रुपए भी नहीं मिलेंगे अब इस नौसिकी ये चोर को देखिए जो अपनी साइकल लेकर दूसरी साइकल चुराने आया था सबसे पहले तो महाशे ने लॉक तोड़ने की कोशिश की लेकिन उसमें इसे काम्यावी नहीं मिली फिर इसने अपना पूरा दम लगा कर साइकल को खीचने की कोशिश की जिससे साइकल का हैंडल तूट गया लेकिन फिर भी साइकल इसकी हाथ नहीं आ रही थी तहजूब की बात तो ये है कि इस साइकल में पिछला टायर तो था ही नहीं खैर आखिर में ये जनाब चोरी किये बिना ही वहाँ से चले गए आप इस मूर्क चोर से मिलिए जो एक दुकान में सिर्फ महलाओं को देखकर चोरी करने पहुँच गया और खुले आम चोरी करने लगा लेकिन शायद महाशाय ने औरतों की पावर को अंडरेस्टिमेट कर दिया था जी हाँ जब तक वो दुकान को लूट रहा था तब तक पूरा लिडीज स्टाफ वहाँ से बाहर चला गया और उन्होंने दुकान का डूर लॉक कर दिया इस मूर्क ने अपनी गन से और दौर का ठोकने लगा कर दर्वाजे को तोड़ने की कोशिश की लेकिन दर्वाजा खुलने का नाम ही नहीं ले रहा था फिर ये चूओं की तरह इस पंजरे में फड़ पड़ाने लगा आखिर में पुलिस ने इसे गरफतार कर लिया अगली घटना पाकिस्तान के फैसला बात किया है जिसमें ये चोर महाशाए एटीम मशीन से चोरी करने आए और चोरी के दौरान ये कैमरे में देखकर पुलिस और सिक्यूरिटी को चड़ा भी रहे क्योंकि किसी भी औजार के बिना इस चोर ने अपने हातों से ही एटीम मशीन को खोल लिया इस अलबेले चोर ने एटीम मशीन खोल कर उसमें से पैसे नहीं चुराए बलकि अंदर भसा एटीम कार्ट चुरा कर वहां से रफू चक्कर हो गया इसे कहते हैं मूर्कता और चालाकी का अनुका मेल अब इस फिल्मी चोर जोड़े से मिलिये जो शौपिंग मॉल में चोरी करने आये थे लेकिन सिक्योरिटी और स्टाफ ने उन्हें दर्वाजे परी रोक दिया सिक्योरिटी से बच्टे बचाते हुए स्टोर रूम में गया लेकिन वहाँ भी इसे रास्ता नहीं मिला और आखिर में इसे सिक्योरिटी में धर्द बोचा अब इसकी साथी चोर यानि ये मूर्क लड़की छुपते हुए स्टोर रूम में आ जाती है और सीलिंग में छिपने की कोशिश करती है लेकिन सीलिंग तूट जाती है और ये सीधे नीचे आगरती है और अपनी हड़ियां तुड़वा लेती है आखिर में इन दोनों को पुलिस स्टेशन वाले पिंजरे में बेच दिया जाता है तो दोस्तो अगर आपको कैमरे में कैद ये मूर्ग चोरों की मूर्गता बरी हरकतें देखकर हसी आई हो तो लाइक करें शेयर करें और कमेंट जरूर कीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में हमें अजासत दें आपका बहुत बहुत शुक्रिया